सभी को नमस्कार। फिर से हम लोग 50 क्वेश्चन लेकर के आ गए हैं नए वापस नाइन्थ पार्ट के अंदर। 300 तक के क्वेश्चंस करेंगे, एक एक्स्ट्रा कर देंगे भगवान के नाम का। और आज काफ़ी अच्छा लगा, बहुत अच्छे कमेंट्स आए एट्थ वाले पार्ट के अंदर जो मैंने क्वेश्चंस दिए थे बहुत सारे लोगों ने, सबसे पहले राजेंद्र चौधरी जी ने, रोबिन सिंह जी ने और धनराज जी ने क्वेश्चंस का आंसर दिया था मुझे। बाकी तो ऐसे ही निष्क्रिय श्रोता हैं, मुझे उससे मज़ा नहीं आता इस तरह से पढ़ाने में। अगर मैं कोई क्वेश्चन पूछ लूँ तो उसका आंसर देना चाहिए आपको कमेंट्स में, तभी मज़ा आएगा, तभी मोटिवेशन मिलता है। तो देखो दोस्तों, पीछे से शुरुआत करेंगे हम लोग तीन सौवें क्वेश्चन से। एक और तुम्हारे तुम्हारे से पूछना था कुछ कि जैसे अगर मैं अभी रात वाला जो वीडियो लाऊं, क्या तुम चाहते हो अभी ये वीडियो देखने के बाद में अगर मेरे पास में लगातार दस से बीस कमेंट आ गए ना कि यस सर आप बनाइए, तो तो मैं वो वाला वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर मैं सारे वाटर वाटर पैरामीटर्स के क्वेश्चंस लेने वाला हूँ, सारे वाटर पैरामीटर्स के क्वेश्चन। उसके पहले मैं ऐसे भी करूँगा, ऐसा करूँगा, मैं फिजिकल वाटर पैरामीटर्स लूँगा, उसके क्वेश्चंस बोल करूँगा, फिर केमिकल लूँगा, फिर उसके क्वेश्चंस करूँगा, बायोलॉजिकल लूँगा, फिर उसके क्वेश्चंस करूँगा। उसके बाद जो कल सुबह वीडियो बनाऊँगा उसके अंदर मैं अलग अलग जितने भी मेथड्स हैं उनके करके और फिर इस तरह से वीडियो बनाने की सोच रहा हूँ। तो अगर सबका यस आएगा कि हाँ सर वो वीडियो बनाओ, दस से बीस कमेंट्स अगर मेरे पास आते हैं तो मैं ज़रूर बनाऊंगा आज रात को, वरना भैया यही वाली सीरीज़ इसी तरह से चलाता रहूँगा। पचास क्वेश्चन तो मुझे बनाना ही है, ये तो भगवान ने मेरे को काम दे रखा, वो मुझे करना ही है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं, तीन सौवें क्वेश्चन से। ठीक है, उल्टा मैं इसलिए चल रहा हूँ, उल्टा इसलिए चल रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा ईजी लगता है <laughs> थोड़ा सा ऐसा लगता है कि हाँ भाई ठीक है, चलो अब हो जाएगा, अब हो जाएगा, वो थोड़ा अच्छा लगता है। ठीक है, चलो तीन सौवें क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन है, what is the T S S effluent concentration for seven days? T S S total suspended solid की इफ्लुएंट में, इफ्लुएंट और इन्फ्लुएंट दो चीज़ें, इन्फ्लुएंट अंदर आता है, इफ्लुएंट बाहर जाता है। तो बाहर जाने वाले में वैसे तीस दिन के एवरेज अगर माने तो तीस एम एल पर लीटर मतलब तीस पी पी एम होती है, पर सेवन डेज़ का जो माना जाता है वो माना जाता है पैंतालीस पी पी एम, मतलब पैंतालीस M L M G per litre, sorry M G per litre, तो बी इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। क्वेश्चन देखने से पहले ये चीज़ पढ़ लीजिए आप लोग कि the concentration of total solids present in weak waste water, अगर वीक वेस्ट वाटर है तो उसको हम लोग तीन सौ पचास पी पी एम मानते हैं टोटल सॉलिड्स की वैल्यू। अगर वो एक स्ट्रॉन्ग वेस्ट वाटर है तो बारह सौ मानेंगे, और अगर मीडियम रेंज वेस्ट वाटर है तो उसको सात सौ बीस पी पी एम मानी जाएगी। ठीक है, तो ये तो था सॉलिड को, टोटल सॉलिड्स की प्रेजेंस के अकॉर्डिंग वेस्ट वाटर का टाइप। अब अगर मान लो आपको स्पेसिफिकली नहीं दे रखा है, जैसे इस क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा है what is the maximum concentration of total suspended solid, तो आपको मैक्सिमम बतानी, मैक्सिमम क्या दे रखी है बारह सौ, जो भी हम लोगों ने देखा। ठीक है, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है।
क्वेश्चन आ जा। Which of the following indicates what the water body has been used for waste disposal? Waste disposal, uh, sorry, what, which of the following indicate that the, अच्छा वाटर बॉडी के अंदर वेस्ट डिस्पोज हुआ है, इसका कैसे पता पड़ेगा? तो इसका पता पड़ेगा क्लोराइड से, ठीक है ना। जो, अ, वैसे तो क्लोराइड की जो आपकी लिमिट है वो ढाई सौ पी पी एम के करीब है, पर, अ, फिर भी अगर किसी पानी के अंदर उससे ज़्यादा कंसंट्रेशन मिल रही है, इसका मतलब है कि कोई जानबूझ करके क्लोराइड मिला रहा है, क्योंकि नेचुरली सोर्स, नेचुरल सोर्सेज से क्लोराइड मिलना संभव नहीं है। तो इसका मतलब कोई जानबूझ करके वेस्ट वाटर उसमें डंप कर रहा है, तो इसका मतलब हो जाएगा क्लोराइड, इसका आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से बढ़ने से पहले कुछ जानकारी पढ़ लीजिए। The organic carbon existing in waste water is injected to a sample of waste water in a specific, in a special device in which the carbon is oxidized to carbon dioxide. When carbon dioxide is measured and used to quantify the amount of organic matter in the waste water, this method of total organic compound measured is only used for a small concentration of organic matter. तो ये क्या चीज़, क्या रामायण पढ़ी मैंने, ये पढ़ी तुम्हारा टीओसी का मेजरमेंट कैसे करते हैं। इसमें क्या करते हैं, वेस्ट वाटर जो होता है उसको इंजेक्ट करते हैं। हमारे पास में मशीन होती है टीओसी मीटर, आजकल सब, सब मशीनों से होता है, आपको हाथ से कुछ नहीं करना है। टीओसी मीटर के अंदर वेस्ट वाटर का सैंपल डालना है, उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी, कार्बन डाइऑक्साइड को वो मेजर कर लेगा क्वांटिटिवली, उस, उस मेजरमेंट के अकॉर्डिंग वो टीओसी की वैल्यू दे देगा, ठीक है। ये बात तो हुई इसकी। अब क्वेश्चन देखो, what is the which, which of the following is used of a small concentration of organic matter. तो small concentration of organic matter किससे पता पड़ेगी, टीओसी से पता पड़ेगी, ठीक है, टोटल ऑर्गेनिक कंपाउंड से। नेक्स्ट देखो 296, it is determined by measuring the dissolved oxygen used during the chemical oxidation of organic matter in 3 hour. 3 घंटे के अंदर केमिकल ऑक्सीडेशन आ गया तो सीधी सी बात है कौन होगी, chemical oxygen demand, first answer हो जाएगा। After how many days will nitrogen will be oxidise to nitrate to nitrate. देखो लास्ट जो, अब ये चीज़ भी है, जो सबसे पुराना पानी होता है ना उसके अंदर हमेशा क्या चीज़ मिलेगी, नाइट्रेट मिलेगी। तो अब ये पूछ रहा है कि कितने दिनों में नाइट्राइट नाइट्रेट में कन्वर्ट हो जाती है, 10 से 12 दिनों के अंदर हो जाती है, ठीक है, आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आ गया 94, देखो how are many forms of nitrogen present, how, अच्छा कितनी फॉर्म्स होती है नाइट्रोजन की, नाइट्रोजन की कितनी फॉर्म्स होती है, 4 फॉर्म्स होती है। कौन कौन सी होती है, organic nitrogen, ammoniated nitrogen, nitrite nitrogen और नाइट्रेट नाइट्रोजन। तो हमारे पास में हो जाएगा आंसर 4, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 293, it is determined by the measuring of dissolve, अरे भैया ये देखो, देखो इस क्वेश्चन के अंदर खास बात देखो, पाँच दिन, पाँच दिन बीस घंटे, बीस डिग्री सेंटीग्रेड इंक्यूबेटर, ये चीज़ तो पढ़ते ही पहले मेरी आंखों में एक ही चीज़ आती है, बीओडी, ठीक है। तुम्हें भी ये चीज़ तो याद ही होगी होगी, कितने सारे क्वेश्चंस में आ चुका है, 5 दिन बीस, बीस डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, बीओडी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन What will be the total oxygen, total organic carbon sorry of coloured water. Coloured water का दो टोटल ऑर्गेनिक कार्बन क्या होता है? तो ये होता है 100 से लेके 200 ppm के बीच में, ठीक है। अगला देखो, natural organic compound contributes to the colour of the water. अच्छा, ये जानकारी दे रहे हैं आपको कि भाई ऑर्गेनिक कंपाउंड कल, ए, मतलब पानी के अंदर क-, कलर ऐड कर देते हैं, ठीक है। कैसे करते हैं? तो ये दे रखा है कि जैसे मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होती है ना, एल्गी प्रोटोजोआ वगैरह की, जिसकी वजह से पानी के अंदर येलोइश कलर आ जाता है, है ना, पीला पड़ जाता है पानी। अब देखो क्वेश्चन देखो, colour is contributed of which of the following, किसकी वजह से होता है? तो आंसर हो गया नेचुरल ऑर्गेनिक मैटर की वजह से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन देखने से पहले फिर से जानकारी तुम्हारे पास में कि टीडीएस और कंडक्टिविटी का क्या रिलेशन होता है। टीडीएस और कंडक्टिविटी का क्या रिलेशन होता है? 0.5 से मल्टीप्लाई करो कंडक्टिविटी को तो टीडीएस आ जाएगी, और 0.5 से डिवाइड करो टीडीएस को तो कंडक्टिविटी आ जाएगी। ये रिलेशन है कब? जब आपकी टीडीएस की वैल्यू लो हो। पर अगर टीडीएस की वैल्यू हाई हो तो आपको क्या करना है, जो स्लोप लाइन बनती है उसकी वैल्यू होती है 0.9, तो इसका मतलब आपको 0.5 की जगह 0.9 से मल्टीप्लाई करनी है कंडक्टिविटी को, इसी आपकी टीडीएस की वैल्यू आ जाएगी अगर हाई टीडीएस वैल्यू है तो। अब आ जाओ क्वेश्चन के अंदर, how is TDS of conductivity related? TDS of conductivity कैसे रिलेटेड है? तो आंसर हो जाएगा A point five into conductivity. Next question, what is the level of calcium carbonate for a moderate hard water? Moderate hard water के अंदर क्या लेवल होगा कैल्शियम कार्बोनेट का? तो कैल्शियम कार्बोनेट का लेवल क्या होता है? 50 से 100 ppm। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how is hardness represented? Hardness को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? तो hardness will be represent by 2 calcium ions in plus 2 magnesium ions. ये हो जाएगा ए आंसर। इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। मेनली जो 2 जो है ना वो भी पावर से आया है, ये जो आयंस की चार्जेस है ना, आयंस के मल्टीपल है, उनसे से उन्हीं से आता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, which heavy metal is found in cooling water treatment? Cooling water treatment के अंदर मेनली जिंक फाउंड होता है भैया, ठीक है। इसके अलावा एस्बेस्टोस भी आ जाता है कई बार, और जो जिंक होता है वो गैल्वेनाइजेशन की वजह से आता है। जो, आ, गैल्वेनाइजेशन क्या होता है, जिंक की कोटिंग करते हैं आयरन को रस्टिंग से बचाने के लिए, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट देखो, what is the role of chlorine in water treatment? Chlorine का वाटर ट्रीटमेंट में क्या काम है? ये बैक्टीरिया रिमूव करता है, सीधी सी बात है। पानी के अंदर जब हम लोग जाते हैं ना इनमें स्विमिंग पूल्स वगैरह में, तो काले क्यों पड़ जाते हैं? क्लोरीन की वजह से तो पड़ते हैं, क्लोरिनेटेड वाटर की वजह से। ये आ गया आंसर हो जाएगा तुम्हारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में 285, sodium ion contributes to which characteristics of water? Sodium ion पानी के अंदर कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स को बताता है? तो सोडियम आयन पानी के अंदर कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स को बताता है? पीएच को बताता है, टोटल डिजोल्व सॉलिड को बताता है, कलर को बताता है, या सस्पेंडेड सॉलिड को बताता है? तो आंसर हो जाएगा तुम्हारे पास में total dissolve solids.
अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है तुम्हारे लिए कि जो समुद्र का पानी है उसके अंदर क्लोराइड की वैल्यू, सोडियम क्लोराइड की वैल्यू क्या होती है, ठीक है ना, ये तुमको बताना है किस लिमिट से ज़्यादा होती है। अगला question, which characteristics of water does calcium contribute to. Calcium पानी के अंदर कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए जिम्मेदार है, तो आपको पता है हार्डनेस के लिए कैल्शियम कार्बोनेट के रेस्पेक्ट में देखते हैं। नेक्स्ट देखो टीडीएस की वैल्यू टर्बिडिटी के लिए, टीएसएस की सॉरी, टोटल सस्पेंडेड सॉलिड की, तो 2.3 से अगर टर्बिडिटी को मल्टीप्लाई करते हो तो तुम्हारे पास में टीएसएस आता है, ठीक है। ये किसके लिए है, ये है जब तुम्हारा सेटल्ड सेकेंडरी इफ्लुएंट हो, ठीक है ना। अगर तुम लोग बात करोगे ग्रेन्युलर ये फिल्टर बेड के बाद की, तो वहाँ पर जो इफ्लुएंट की आएगी वो 1.3 से 1.6 के बीच में, मतलब 1.5 मान लो, 1.5 मल्टीप्लाइड बाय टर्बिडिटी करना पड़ेगा, ठीक है ना। ग्रेन्युलर फिल्टर बेड की अगर बात करोगे, क्योंकि फिल्टर होकर के आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन आ गया यही तुम्हारे पास में, what is the relationship between the T S S and for the settled secondary effluent, तो आंसर हो जाएगा 2.3, ठीक है। ग्रेनुलेटर के लिए क्या था 1.5, है ना। अगला देखो, turbidity in waste, sorry turbidity in water is caused by which of the which of this following. Turbidity किसके लिए यूज में ली जाती है, टोटल डिजॉल्व सॉलिड्स के लिए, सस्पेंडेड सॉलिड्स के लिए, आयंस के लिए या हैवी मेटल्स के लिए। तो आंसर होगा तुम्हारा टोटल डिजॉल्व सॉलिड्स के लिए। अगर चीज़ सस्पेंडेड है ना तो वो फिर टर्बिडिटी नहीं होगी, सस्पेंडेड मतलब होता है नीचे बैठ जाना, और टर्बिडिटी तो घुली हुई रहती, तो डिजॉल्व सॉलिड के लिए आ जाएगा। Next question, it is sorry these are कौन है found in agriculture waste. Agricultural waste से क्या होगा, फिनॉल, प्रोटीन, ग्रीस या pesticide. Obviously pesticide. According to hazardous waste management rule 2016, what does C two category denotes. अब यार ये है ना, इसको बहुत पढ़ना पड़ेगा तब जाके पता पड़ेगा। वैसे सी टू की कैटेगरी के अंदर कोरोसिव्स आते हैं, ठीक है, तो इसका तुम और कंफर्म कर लेना, वैसे आएंगे, वैसे कोरोसिव आंसर आएगा। देखो 279, which of the following is not putrescible solid waste, मतलब बायोडिग्रेडेबल है ना, नहीं है, कौन नहीं है, प्लास्टिक नहीं है, ठीक है। अगला देखो, वैसे सॉलिड वेस्ट की बात करें ना भाई, पुत्रिसिबल तो वैसे तो फूड ही है, ठीक है, वुड और पेपर जो होता है वो पुत्रिसिबल में काउंट नहीं होता है, फिर भी इसमें तुम बताना कि क्या होगा, ठीक है, आंसर क्या होगा 279 का। इसमें एक संक्षेप है जो आपको बताना है कि इसमें क्या होना चाहिए, ठीक है, इसको ढंग से पढ़ लेना, इसीलिए क्वेश्चन डला हुआ है, ढंग से पढ़ लेना इसको, ओके। आगे देखो, सात मेजर ऐसा यूनिट्स हैं जो तुम्हारे काम आएगी, जो तुम्हें याद होनी चाहिए। सात मेजर ऐसा यूनिट्स, ग्यारहवीं क्लास पहला चैप्टर आपको पूछा हुआ है। सात मेजर ऐसा यूनिट्स कौन कौन सी है, length, time, amount of substance, electric current, temperature, luminous intensity और मास। लेंथ का मीटर में, टाइम को सेकंड में मेजर करते हैं, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को मोल में, इलेक्ट्रिक करंट को एम्पियर में, टेम्परेचर को केल्विन में, ल्यूमिनस इंटेंसिटी को कैंडेला में और मास को किलोग्राम में। अब बात करते हैं हम लोग इसके क्वेश्चन की। क्वेश्चन ये आया था पहले के पेपर में, which is not a basic unit of SI system. तो बेसिक यूनिट कौन नहीं है? तो बेसिक यूनिट कौन नहीं है? देखो, मोल, मीटर, ग्राम या सेकंड। तो आंसर होगा ग्राम नहीं है, क्योंकि जो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस की, सॉरी अमाउंट ऑफ सब्सटेंस नहीं, मास की बात थी वो किलोग्राम में थी, ग्राम में नहीं थी, तो इसका मतलब ग्राम नहीं है। अगला question, which is not a bulky waste. Bulky waste इनमें से कौन नहीं है? होता क्या है बल्कि वेस्ट? क्या होता है बल्कि वेस्ट? जनरली वो वेस्ट होता है जिसको डस्टबिन में नहीं डाला जाता है ना। तो डस्टबिन के अंदर क्या नहीं डाला जाता है, इसका मतलब ये हुआ कि जनरली इकट्ठा करके हम लोग नहीं डालते हैं जनरल डस्टबिन के अंदर, है ना। तो डस्टबिन के अंदर नहीं डालते हैं तो लीव्स, पत्ते डालते हो क्या, है ना? लीव्स और पत्ते जो हैं उनको हम लोग डालते हैं। ओके, इसका मतलब ये तो हो गया हमारा बल्कि वेस्ट नहीं है ये तो, तो वेस्ट तो आंसर वन होना चाहिए। उसके अलावा ग्लास, कांच डस्टबिन में डलते हैं क्या? इनको इकट्ठे करके, मतलब ये जो बल्कि वेस्ट का क्वेश्चन है ना, ये तुम्हारे विदेशों से आया हुआ, अपने यहाँ ऐसा कुछ नहीं होता, अपन तो सब डालते हैं, अपने यहाँ के प्रोस्पेक्टिव से मत सोचना, ठीक है। पेपर रद्दी वाले को देते हैं हम लोग, ठीक है, और प्लास्टिक भी हम लोग देते हैं रिसाइकलिंग के लिए, ठीक है। ग्लास, प्लास्टिक और पेपर वेस्ट हम लोग रिसाइकलिंग के लिए देते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा तुम्हारा? लीव्स। नेक्स्ट देखो, scoping in EIA decided by. EIA में स्कोपिंग और स्क्रीनिंग दोनों कौन करता है? एक्सपर्ट अप्रेजल कमेटी कराती है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, controlling officer of public hearing in EIA processes. उसमें पब्लिक हियरिंग के अंदर एक्चुअली ऐसा होता है कि रीजनल ऑफिस उसको कमिट कराता है, उसको बुलाता है सबको पब्लिक हियरिंग के लिए, और उसके अंदर मेनली डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो होता है ना, वो उसके अंदर सारा काम देखता है, तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट इसका कंट्रोलिंग ऑफिसर होगा। Next question, which of the following is correct about storm surge. Storm surge क्या होता है? तो कोस्टल रीजन्स के अंदर जो सुनामी जैसी घटनाएं होती है उसको स्ट्रॉम सर्ज कहते हैं, जिसके अंदर जो हमारा कोस्टल रीजन है वहाँ पर लो प्रेशर होने की वजह से हाई प्रेशर से हवा आती है, तो वो इसका मतलब पहले के अंदर और दूसरे के अंदर दोनों में यही चीज़ दे रखी है, तो ये आंसर हो जाएगा हमारा सी। नेक्स्ट देखो, डायमंड डस्ट क्या होती है? Diamond dust is a ground level cloud composed of tiny ice crystals. This meteorological phenomena is known as ice crystals or clear sky precipitation. It is commonly observed in Antarctic में देखा जाता है and the Arctic, but it can occur anywhere while the temperature well below freezing point. Freezing point से अगर कम टेम्परेचर तो वहाँ भी देखने को मिलता है। तो अब ये है तुम्हारे पास question, what is diamond dust. तो डायमंड डस्ट क्या है? तो डायमंड डस्ट क्या है? एक high altitude cloud, low altitude cloud, A type of precipitating in Arctic region. तो क्या अभी देखो वापस से पढ़ो इसको, देखो क्या चीज़ है, ग्राउंड लेवल क्लाउड है ये, है ना। तो तुम्हारे पास में आंसर क्या हो जाएगा इसका, आ गया क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, आंसर क्या हो जाएगा, लो एल्टीट्यूड क्लाउड इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये ग्राउंड लेवल पे जो बनता है ना उसकी वजह से, है ना। तो नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर 272, करेक्ट पेयर बताना है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन और उससे रिलेटेड गैसों के शमन के लिए किया गया था, ये पहला सही हो गया। दूसरा क्योटो प्रोटोकॉल ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज का पहला स्टेप था। नगोया प्रोटोकॉल बायोडाइवर्सिटी के ऊपर है और बेसल कन्वेक्शन हैजार्डस वेस्ट का एक कंट्री से दूसरे कंट्री के अंदर जो ट्रांसफ़र होता है उसके से रिलेटेड है। तो इसका मतलब सारे ही करेक्ट पेयर है, तो आंसर हो जाएगा डी। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट जानकारी, water damage is caused, water damage क्या होता है, है ना। तो ये इंट्रूडिंग होती है वाटर की, उसकी वजह से क्या होता है, it will enable attack of material और सिस्टम बाय डिस्ट्रक्टिव प्रोसेसेस, मतलब गिर सकती है कोई भी चीज़ अगर पानी का ये होती है, इंट्रूडिंग होती है, मतलब इंट्रोडक्शन अंदर घुसना, पानी अंदर घुस जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है, उसकी वजह से कोई भी इमारत गिर सकती है, है ना, सिविल वाले हो भाई, उसकी वजह से होता है। तो सच एज भाई वही rotting of wood, growth and rusting of steel and वही डिलिमिनेशन of the material such as plywood वगैरह वो सूज जाती है ना, फूल जाती है। तो इसका अब देखो इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या है मेनली ये देख लो। क्वेश्चन है what is meant by the water damage, water damage से क्या समझते हो तुम। तो पहला degradation of water bodies by sewage, intrusion of water into material और growth of lichens over moist surface. तो लाइकेंस का इससे कोई संबंध नहीं है, तो पहला और दूसरा आंसर है, तो इसका मतलब आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वापस इंपॉर्टेंट जानकारी, urban heat island. Urban heat island क्या है? मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ जो होती है ना, उनके अंदर क्या होता है कि नॉर्मली जो टेम्परेचर होता है वो ज़्यादा गर्म होता है कंपेयर टू बाहर के रूरल एरियाज़ के। तो वो गर्म होना, इसका मतलब बीच में एक ऐसा हॉट स्पॉट पैदा हो गया, तो उसी को हम लोग बोलते हैं अर्बन हीट आइलैंड। मेन चीज़ ये है, ठीक है। अब इसका क्वेश्चन क्या दे रखा है, क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारे पास में कि which of the following is not correct about urban heat island. तो पहला क्वेश्चन पर, पहला ऑप्शन पढ़ते हैं, it has high influence of evapo transfer transpiration, high effluence of evapo trans, trans, transpiration. तो देखो, इव-, अ, मतलब वेपर ट्रांसपिरेशन की वजह से होता है ये, नहीं, गर्मी बढ़ना वेपर ट्रांसपिरेशन की वजह से नहीं होता है, ठीक है। तो पहला ही गलत हो जाएगा। अब सेकंड क्या है, it is related to the Short wave radiation, short wave radiation से रिलेटेड क्यों है वो देखो यहाँ पे, यहाँ देखो third point, the main cause of the urban heat island is from the modification of land surface which use material that effectively store short wave radiation. हमारी जो कंक्रीट है ना वो शॉर्ट वेव रेडिएशन को क्या करती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। तो इसका मतलब ये तो हो गया सही। अगला है surface material release long wave radiation, नहीं, तो आंसर हो जाएगा हमारे पास में क्या, पहला और तीसरा गलत है, फर्स्ट और थर्ड, तो सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पहले वापस जानकारी, these are two main action level for continuous noise. दो लेवल हैं, एक तो 80 डेसिबल और एक 85 डीबीए, ठीक है। पहला तो हो जाएगा तुम्हारे पास में लोअर एक्सपोजर एक्शन वैल्यू और दूसरी हो जाएगी हायर एक्सपोजर वैल्यू, ठीक है। ये बात देखो आगे, आगे देखो ये क्वेश्चन दे रखा तुम्हारे पास में कि the noise causing impairment hearing for prolonged exposure over 85 decibel is described as. 85 decibel से ऊपर की तुम क्या कहोगे उसे, कौन सी वैल्यू बोलोगे, decibel action value, hearing action value, exposure action value या इम्पेयरमेंट एक्शन वैल्यू। तो आंसर होगा एक्सपोजर एक्शन वैल्यू, ठीक है, उससे ओवर बोल रहा है ना, अबव बोल रहा है ये। नेक्स्ट देखो, which of the following are the are the major urban air pollutant. तो पार्टिकुलेटेड मैटर, नाइट्रोजन के डाइऑक्साइड, सल्फर के डाइऑक्साइड, कार्बन कार्बन मोनोऑक्साइड, ओजोन और लेड, ये सारे ही आते हैं ना उसमें एयर, एयर पॉल्यूटेंट, पॉल्यूशन इंडेक्स के अंदर। तो आंसर हो जाएगा ऑल आर करेक्ट. नेक्स्ट वापस कुछ जानकारी कि कैल्शियम कार्बाइड किसके लिए यूज़ होता है। कैल्शियम कार्बाइड का इंजेक्शन लगता है आम को पकाने के लिए। फिर ऑक्सीटोसिन क्या काम आता है, ये हार्मोन है जो हम लोग गायों के लिए या भैंसों के लगाते हैं उनके दूध को बढ़ाने के लिए। मोनोसोडियम ग्लूटामेट क्या है, ये मैगी में ऐड होता है जिसकी वजह से अभी रिसेंटली मैगी को बैन कर दिया गया था, है ना। उसमें ग्लूटामेट और उसके अलावा उसमें कुछ टॉक्सिक हमारे मेटल्स और पाए गए थे, तो आर्सेनिक वगैरह पाया गया था, तो इसी वजह से उसको बैन कर दिया गया था। तो अब क्वेश्चन क्या है तुम्हारे पास, क्वेश्चन है many chemical compounds are often use for food industry poisoning potential hazard health hazards, which of the following is correctly matched. तो calcium carbide fruit ripening, antibiotics chicken poultry में काम में आते हैं, है ना, उनके एंटीबायोटिक लगते हैं। आगे वही ऑक्सीटोसिन कैटल्स के लिए और सेम वही फूड एडिटिव है, तो आंसर हो जाएगा ऑल आर करेक्ट. फिर से कुछ जानकारी, इन सीटू लीचिंग क्या होता है भाई, ये क्या होता है, माइनिंग का प्रोसेस है जिसमें होल करके और अंदर से हमको हम चेक करते हैं कि उसके अंदर किस तरह का डिपॉजिट है, ठीक है। तो क्वेश्चन है तुम्हारे पास में, which of the following is correct about the in situ leaching. It is a surface mining process, हाँ। Uranium is the common material, तो अब देखो यहाँ पे मटेरियल भी दे रखे हैं कौन कौन से, यूरेनियम कॉपर वगैरह जो है ना उनके लिए काम लिया जाता है, तो ये भी सही है। तो आंसर हो जाएगा तुम्हारे पास में दोनों, तो सी आंसर हो जाएगा one and two both. Question number 265, 265 क्वेश्चन बोल रहा है कि which of the following substance act as an ozone depletion substance. Ozone depletion substance कौन है? तो सबसे पहले बोल रहा है सीएफसी है, हाँ। फिर है हाइड्रोजन क्लोरोफ्लोरोकार्बन, वही बात वही हो गई। फिर वो हेलेंस हो गया, हेलेंस मतलब वही हेलोजन जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के अंदर क्लोरीन होता है वही मेन कंटेंट है। फिर हमारे पास में आ गया कार्बन टेट्राक्लोराइड। तो आंसर क्या होगा तुम्हारे पास? All are correct, D answer हो जाएगा, सारे ही इसके अंदर होते हैं। नेक्स्ट देखो, स्टॉकहोम कन्वेंशन ऑन परसिस्टेंट मतलब POP is an international environmental treaty that aims to eliminate और restrict the production and use of persistent organic pollutant, जिनको रोकता है ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स को, ये स्टॉप करता है फैलने से। Which of the following is placed in category A elimination in the recent held sixth COP? तो जो सिक्स कॉप है उसके अंदर किसको रेस्ट्रिक्ट किया गया? तो इसमें रेस्ट्रिक्ट किया गया था हेक्सा ब्रोमोसाइक्लोडोडेकेन को, ठीक है। Next question, the, uh, lithache, sorry, the leachates are liquids that pass through the matter and extracted soluble and suspended solid of the matter through which it passes. ये क्या चीज़ होती है? ये मतलब कुल मिला के ऐसी स्लरी टाइप की होती है, स्लरी बोल लो इसको, ठीक है, जो कि तुम्हारे लैंडफिल साइट से निकलती है। ओके, ये मेन बात है। अब देखो इससे संबंधित बात, the leachate cause of the following pollution. अब उससे जो स्लरी निकलेगी वो कहाँ जाएगी? ज़मीन में जाएगी या पानी में जाएगी? इसका मतलब ज़मीन का पोल्यूशन होगा और वाटर पोल्यूशन होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा 1 एंड 4, तो बी आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है, soil pollution and water pollution. Next question, which of the following are green house gases? Green house gases कौन है? तो कार्बन डाइऑक्साइड एक ग्रीन हाउस गैस है, मीथेन एक ग्रीन हाउस गैस है, जिनको कि एयर पोल्यूशन इंडेक्स में नहीं रखा गया है। क्यों नहीं रखा गया? क्योंकि वो ग्रीन हाउस गैस है, ठीक है। नाइट्रोजन नहीं है और क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, क्योंकि ये ओजोन लेयर का डिप्लीकेशन करती है। तो तुम्हारे पास में आंसर क्या होगा? B 1, second and fourth only, ठीक है, थर्ड इसका आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कुछ जानकारी वापस से। न्यूक्लियर फॉल आउट या ब्लैक रेन क्या होती है? जब भी कभी न्यूक्लियर ब्लास्ट किए जाते हैं तो उसकी वजह से जो, अ, जितना भी फॉल आउट ऊपर उछलता है वो वापस जब नीचे गिरता है तो वो ब्लैक रेन कहलाती है, ठीक है, ये है मेन बात। अब क्वेश्चन है तुम्हारे पास में, which of the following statement is are correct about the black rain? These are the highly basic in nature, it cause nuclear blast, it does not contain any particulated matter. तो ये पूछ रहा है कौन सा करेक्ट है, तो it cause by nuclear blast, ठीक है, ए के आंसर होगा, ए आंसर होगा इसका।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आ गया एशियन ब्राउन क्लाउड क्या होता है। तो हमारे इंडिया, पाकिस्तान या नॉर्दर्न इंडियन ओशन के पास में जितना भी पॉल्यूशन है वो सारा जब ऊपर की तरफ जाता है तो वो जा कर के उसके अंदर क्या क्या कंटेमिनेट करता है, वो नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स कंटेमिनेट्स करता है, पार्टिकुलेट्स मैटर्स कंटेमिनेट करता है और अदर पॉल्यूटेंट्स कंटेमिनेट करता है। जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से डिक्रीज इन मानसून रेनफॉल, है ना, बारिश में कमी आती है। It also attributes to the brown cloud cover, है ना, तो उसी को ब्राउन क्लाउड कवर कहा जाता है जो पोल्यूशन के ऊपर लेयर है उसको, ठीक है। अब यहाँ से तुम्हारे पास क्या क्वेश्चन आ रहा है, क्वेश्चन आ रहा है तुम्हारे पास में the delay in the starting of the monsoon, starting of the monsoon is due to, किसकी वजह से होता है, तो आंसर हो जाएगा तुम्हारे पास में एशियन ब्राउन क्लाउड पोल्यूशन की वजह से, ठीक है। तो जो भी ऑप्शन है देख लेना, ऑप्शन हो जाएगा C one only. Next question, the troposphere is the place in the atmosphere where the following processes occurs. तो ट्रोपोस्फियर में क्या क्या होता है, फोटोसिंथेसिस होता है, हाँ, कंबशन होता है, हाँ, ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है, हाँ, और एसिड रेन होता है, हाँ। तो आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, all of these. Which of the following factor cause household या indoor air pollution, indoor air pollution किसकी वजह से होता है, तो ऑप्शन है तुम्हारे पास में अंडरग्राउंड रेडन, बिल्कुल जो रेडियम से निकलता है रेडॉन, उस गैस की वजह से। इनसफिशिएंट कुकिंग पार्टिकल्स, सही बात है, घर में उसी की वजह से पॉल्यूशन होता है। एस्बेस्टोस की वजह से जो पेंट से निकलता है। इनसफिशिएंट हीटिंग पार्टिकल्स की वजह से, यूजिंग बायोमास या काउडंग की वजह से, यूजिंग ट्रेडिशनल स्टोव्स की वजह से, तो सभी की वजह से होता है। All of the above answer हो जाएगा D. Next question is the Sundarban ecosystem was polluted because of the severe oil spill recently. Sundarban के अंदर अभी बीच में हाँ, ऐसा हुआ था, टैंकर पलट गए थे, तो उससे क्या इम्पैक्ट होता है, तो ये बोल रहा है कि oil coated surface consume oxygen in water. Oil coated surface जो होती है वो पानी की ऑक्सीजन को ले लेती है, पहला। दूसरा, oil intake cause damage to the internal organs of the inhabitant. रहने वाले इनहेबिटेंट्स के इंटरनल ऑर्गन को हार्म करता है अगर हम ऑयल अंदर ले लें तो। और तीसरा है plumage of birds may lose insulation ability. Plumage मतलब बर्ड्स के जो फीदर्स होते हैं, जो पंख होते हैं, वो गर्म करना छोड़ देते हैं। तो ये बात तो सही है, वो अगर वो ऑयल के अंदर डिप हो जाए तो ऐसा होगा, उनके ऊपर एक कोट बन जाता है तो उनको गर्म करने की कैपेसिटी को ख़त्म कर देता है। पहला वाला भी सही है कि वो अंदर जो ऑक्सीजन है उसको नहीं जाने देगी, एंटर नहीं करने देगी। और सेकंड वाला जो है वो नहीं है भैया, क्योंकि ऑयल हम नीचे जाता ही नहीं है, ऊपर ही तैरता रहता है। तो आंसर हो जाएगा इसका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, क्वेश्चन है the following gases absorbs of IR radiation. IR radiation को कौन एब्जॉर्ब करती है? तो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन किसी भी रेडिएशन को एब्जॉर्ब नहीं करती, तो बचा कौन? दो। तो थर्ड एंड फोर्थ जिसमें आंसर है वही होगा।
नेक्स्ट देखो 255, which of the following statement is correct regarding biomagnification. Biomagnification क्या होता है पहले तुम्हें ये पता होना चाहिए। बायोमैग्निफिकेशन क्या है कि किसी भी एक तरह के कंपोनेंट या एक तरह के न्यूट्रिएंट का किसी एक पर्टिकुलर तालाब में या किसी एक जगह पर वाटर बॉडी के अंदर फैल जाना बायोमैग्निफिकेशन कहलाता है। जो कॉमनली देखा जाता है कि जैसे हम लोग फर्टिलाइजर्स वगैरह या फॉस्फेट नाइट्रोजन के फर्टिलाइजर्स यूज़ करते हैं तो वो पानी में जाकर के एक ही तरह के पौधों को ग्रो कर देता है। तो ये क्या चीज़ है, तो इसमें क्या आंसर होना चाहिए तुम्हारे पास में? तो पहला तो होता है disturb food chain, food chain को डिस्टर्ब करता नहीं करता। दूसरा manifest the ecotone and the edge effect. तीसरा over population of prime primary element in food chain, नहीं ओवर पॉपुलेट नहीं करता, प्राइमरी एलिमेंट तो ये है ही नहीं। तीसरा है कंसंट्रेशन, अच्छा ये फूड चेन में प्राइमरी एलिमेंट नहीं, ये मेन बात है। नेक्स्ट है concentration of chemicals in the uplink of the food chain, ये सही है, फोर्थ वाला सही है, ठीक है। तो आंसर होगा तुम्हारा फोर्थ ओनली। आगे देखो, which of the following gas are not responsible for photochemical smog. Photochemical smog के लिए कौन रेस्पॉन्सिबल नहीं है? नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स रिस्पॉन्सिबल हैं क्योंकि ये पैन का फॉर्मेशन करते हैं। हाइड्रोकार्बन तो है ही क्योंकि इन्हीं से नाइट्रोजन के ऑक्साइड रिएक्ट करते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड है, और कौन नहीं है? इनर्ट गैसेस नहीं है भैया, इनर्ट गैसेस तो बेचारी भोली है। कोल वर्कर्स, अच्छा ये इंपॉर्टेंट जानकारी कि जो कोल के वर्कर्स होते हैं उनके अंदर ये न्यूमो com sorry C W P coal worker pneumoconiosis, ये क्या होता है, इसको ब्लैक लंग डिजीज़ कहते हैं। होता क्या है कि जैसे ये जनरली है ना, जितने भी भाई कोल के वर्कर्स होते हैं उनके अंदर क्या होता है, फेफड़ों के अंदर जा कर के, और ये कोल कोल के जो पार्टिकल्स होते हैं वो इतने छोटे होते हैं कि ये जा कर के फेफड़ों के अंदर जम जाते हैं, उसकी वजह से इनको निमोनिया हो जाता है, जो कि किसकी वजह से हो रहा है निमोनिया, वो हो रहा है कोल डस्ट की वजह से, ठीक है, जिसको हम लोग नीमोकोनियोसिस कहते हैं, ठीक है। अब देखो इसी तरह से जो सिलिकोसिस होता है वो किसकी वजह से होता है, सिलिका डस्ट की वजह से। और एंथ्राकोनो एंथ्राकोनोसिस किसकी वजह से होता है, यहाँ पे आएगा कोनोसिस होएगा। एंथ्राकोनोसिस किसकी वजह से होता है, तो ये होता है माइल्डर फॉर्म की वजह से। किसके माइल्डर फॉर्म, माइल्डर फॉर्म मतलब थोड़ा सा बड़ा पार्टिकल, ठीक है। किससे बड़े पार्टिकल्स, ये एंथ्रस एंथ्रासाइट के बड़े पार्टिकल, जो कि कोल, जो कोल का फॉर्म है एंथ्रासाइट आप समझते ही हैं, ठीक है ना, उसके बड़े पार्टिकल्स की वजह से होता है। तो अब अपने पास क्वेश्चन है क्या कि जो कोल माइन के वर्कर हैं are prone of which of the following disease due to inhalation of the coal dust. Coal dust को लेने से कौन से पार्टिकल, कौन से बीमारी होती है, तो तुम्हें पता ही पहला हो जाएगा न्यूमोकोनो न्यूमोकोनियोसिस, ठीक है। नेक्स्ट देखो, क्वेश्चन है, फ्लेमिंगो सिटी रिसेंटली न्यूज़ में थी, वो कौन मतलब कहाँ लोकेटेड है? तो वो जनरली जो हमारे कच्छ के अंदर भुज नाम की जगह है वहाँ पर है, गुजरात के अंदर। तो ये आ जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number 251, which of the following statement are correct regarding arsenic pollution. Arsenic pollution के लिए सही क्या है? तो आर्सेनिक से देखो नीचे से पढ़ रहा हूँ क्योंकि मेरा ध्यान इसी पे गया। पहला तो ब्लैक फुट डिजीज होती है, हाँ होती है। दूसरा गोल्ड माइंस के अंदर आर्सेनिक के सल्फाइड्स निकलते हैं उसकी वजह से होती है, तो गोल्ड माइंस से होती है पहली बात। तीसरी बात constitute occur in sulphide minerals, हाँ ये हो गया। और इससे क्या होता है इसमें भाई पायराइट कब लगता है? जब उसके साथ सल्फर जुड़ा हुआ होता है, तो इसका मतलब आर्सेनोपायराइट ये भी होगा, तो आंसर हो जाएगा ऑल आर करेक्ट, ठीक है।